आज बनाएंगे सुपर टेश्टी, सुपर हल्दी आवुला मुरब्बा और आप सभी को पता ही होगा कि आवुला कितना अच्छा होता है हमारी हैल्थ के लिए और आवुला के अंदर में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है तो आवला हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही फाइदे मंद है तो चलो रेसेपी बनाना स्टार्ट कते हैं यहाँ पर मैंने एक किलो आवला लिया है और जब भी आप मार्किट से आवला खरीड़े तो इस तरीके का अच्छे से पका हुआ और अच्छा रस भरा आवला होना चाहिए छोटे-छोटे आवले नहीं होने चाहिए ऐसे बड़े आवले रहते हैं तो हमें रेसे भी बनाने में इजी रहता है और पके हुए रहते हैं तो उसमें जो उसके गून रहते हैं पुरे विटामीन, मिनरल सब उसमें भरपूर मातरा में होता है तो सबसे पहले हमें आवला को कद्दुकस कर लेना है इस तरीके से आवला को इस तरीके से पकड़ के बस इसको गिसना है तो एह आराम से कद्दुकस हो जाता है यहाँ पर हमने आवला को इस तरीके से गिस लिया है इसमें से एक छोटी सी गुठली निकलेगी उसको हम साइट पर रख देंगे और सारे ही आवले को हमें इसी तरीके से कद्दुकस कर लेना है दोस्तों मेरी आप सभी से रिक्वेश्ट है, मेरी रेसेपी पसंद आती है तो फ्लीज इसे लाइक कर देना, मेरी चैनल पर पहली बार है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना यहाँ पर हमने सारे ही आवले को इसी तरीके से कद्दुकस कर लिया है और आवले के अंदर में बहुत सारा रस रहता है तो यह फटा-फट से कद्दुकस हो जाता है इसको करने में ज्यादा महनत नहीं लगती है यह देखिए इस तरीके का हो गया है अभी चलते हैं next step की ओर यहाँ पर हमें आवले को हलकी आज पर पकाना है तो सबसे पहले हमें एक कड़ाई गैस के उपर रखी है उसके अंदर में जो हमारा कद्दुकस किया हुआ आवला है उसको डाल देंगे पूरा ही एक साथ में डाल देंगे और मैं यहाँ पर थोड़ा गूड और थोड़ा चीनी का प्रयोग करने वाले हूँ तो मैंने 200 ग्राम चीनी लिया है मैंने 1 किलो आवला लिया है तो इसके अंदर में 200 ग्राम चीनी डाला है और इसको अभी हम दीरे-दीरे करके इस तरीके से मिक्स करेंगे ताकि सभी आवले के अंदर में चीनी अच्छे से मिक्स हो जाए और गैस की फ्लैम को लो रखेंगे और इसको हमें थोड़ी दिर के लिए इस तरीके से बस मिक्स करना है तो जो आवले का जूस और चीनी है वो सब फटा-फट से मिक्स हो जाएगा इस तरीके से और इसको हमें ढखकर 2-3 मिनिट के लिए रख देंगे जब इसे ढखके रखेंगे तो इसके अंदर में हलके अलकी स्टीम बनेगी उसी से हमारी चीनी भी पिगल जाएगी और आवले भी हलके हलके पकने लगेंगे तो हमने 3 मिनिट के बाद में इसका ढखकन खोला यहां पे चीनी हमारी आपको 15-20 मिनिट का ही समय लगेगा ज्यादा समय नहीं लगेगा तो यहां पे वापस से इसको एक बार और मिक्स कर लेते हैं इस तरीके से जब हम आवले का मुरब्बा बनाते हैं तो हमें बीच बीच में इस तरीके से मिलाते रहना है ताकि नीचे से यह लगना जाए जल नहीं तो हमने इसको एक बार का इस तरीके से मिक्स कर लिया अभी मैंने इसके अंदर में 200 ग्राम गूर डाला है मैंने 200 ग्राम चीनी और 200 ग्राम गूर डाला है एक किलो आवला के लिए यह सब डालने के बाद में हमें इसको वापस से मिक्स कर लेना है इस तरीके से और यह वाला मुरब्बा एकदम इंस्टेंट है आप बस तुरंत बना के तुरंत खा सकते हो तो यहां पे हमने इसको मिक्स कर दिया है और इसका कलर भी बहुती अच्छा आया है बस हमें गैस की आज को थोड़ी मिडियम रखनी है और फिर इसको लगातार इस तरीके से चलाते रहना है तकी नीचे से कड़ाई में लगना जाए और हम बीच में इस तरीके से चेक करेंगे यहां पे अभी यह जो गूड और चीनी था उसका अच्छे से इसके अंदर में चाश्णी जैसा बन गया है तो अभी हमारा मुरब्बा ज्यादा हमें नहीं पकाना है बस इसके अंदर में आधा चम्माच इलाइची का पाउडर डालेंगे और उसको वापस से मिक्स करेंगे इस तरीके से इलाइची डालने से जो इसका फ्लेवर है और भी अच्छा आता है और इसकी खुश्बू भी बहुत अच्छी आती है वैसे यह आवले का मुरब्बा है आप इसे रोट बहुत अच्छा आया है और इसके अंदर मैंने कोई फूड कलर वगेरे कुछ भी नहीं डाला है जो गूड और चीनी था दोनों का एक कलर मिक्स होके आया है तो यहां पर हमने इसके अंदर में कोई चाशनी नहीं आ रही है उपर तो हमारा मुरब्बा बन गया है तो अभी में बहुत ही हेल्दी है अभी इसको हम ठंडा कर लेते हैं सबसे पहले और ए मुरब्बा को आप डेड़ साल के बच्चे से लेकर 80 साल के बुड़े व्यक्ति को भी आप इसे खिला सकते हो इसको खाने से हमारी हेल्थ बहुत ही अच्छी रहती है और इसके अंदर में विट इसे रिक्वेस्टे मेरी रेसेपी आपको पसंद आती है तो प्लीज इसे एक लाइक कर देना मेरी चैनल पर पहली बार है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना मेरे तरीके से ये वाली रेसेपी एक बार जरूर ट्राई करना फिर मुझे कमेंट करके बताना मेरी र से पी काने को मिले तोई से शियर कना बिल कुल बीना बुले